मेरे सभी प्यारे छात्र छात्राओं को सुप्रभात। और कैसे हैं आप सभी? ठीक है, आज हम हिंदी व्याकरण से वाक्य के भेद विषय पर चर्चा करेंगे। वाक्य के भेद दो प्रकार के होते हैं, अर्थ की दृष्टि से अलग होते हैं और रचना की दृष्टि से, रचना के आधार पर अलग होते हैं। ठीक है, हम अर्थ के आधार पर पहले पढ़ चुके थे, और जिन्हें पढ़ना है वह वीडियो में जाकर देख सकता है। आज हम बात करने वाले हैं रचना के आधार पर वाक्य भेद। रचना के आधार पर वाक्य के कौन-कौन से भेद हैं जानेंगे हम। सबसे पहले हम जानेंगे कि वाक्य के अंग कौन-कौन से हैं। हम वाक्य के अंगों को जानने के बाद ही रचना के आधार पर वाक्य के भेदों का वर्णन करेंगे। ठीक है, देखिए वाक्य की संरचना के आधार पर उसको दो भागों में विभाजित किया जाता है। सबसे पहला हमारा होता है उद्देश्य, दूसरा होता है विधेय। उद्देश्य क्या होता है? वाक्य का वह अंग जिसके विषय में कुछ कहा जाए, वह पार्ट कह सकते हैं हम वाक्य का जिसके विषय में कुछ कहा जा रहा है, उसे हम क्या कहते हैं? उद्देश्य कहते हैं। उदाहरण, राम सो रहा है, राजू खाना खा रहा है, किसान फलों के फलों के पेड़ भी लगाते हैं, जवान देश की रक्षा करते हैं। इन वाक्यों में राम, राजू, किसान और जवान, और हाईलाइट हो गया येलो से, और नहीं है, जवान के विषय में बताया जा रहा है, इसलिए राम, राजू, जवान, किसान उद्देश्य हैं जिसके बारे में बात की जा रही है। ठीक है, कुछ कहा जा रहा है। <clears throat> और जो अन्य सेकंड पार्ट हमारा बचता है वाक्य में, ये तो हो गया हमारा जिसके बारे में बात की जा रही है राम, और जो बात की जा रही है वही विधेय है, तो जानेंगे विधेय को भी। वाक्य में उद्देश्य के बारे में जो कुछ कहा जाए, उद्देश्य समझ गए आप, राम और वो सब थे, उनके बारे में जो कुछ कहा जा रहा है वो क्या है? विधेय है। जैसे करण खेल रहा है, चित्रकार चित्र बनाता है, चित्रा गीत गा रही है, मंजरी बस से शहर गई। देखिए करण क्या है यहाँ पर? उद्देश्य है, और करण जो है उद्देश्य, उसके बारे में क्या कहा जा रहा है कि वो क्या कर रहा है? खेल रहा है। तो खेल रहा है यहाँ क्या हो गया? विधेय हो गया। ऐसी चित्रकार चित्र बनाता है, तो चित्र बनाता है यहाँ विधेय हो गया। चित्रा गीत गा रही है, तो गीत गा रही है चित्रा, तो गीत गा रही है विधेय हो गया। मंजरी बस से शहर गई, बस से शहर गई विधेय हो गया। ठीक है, अब उद्देश्य और विधेय आपको क्लियर हो गए होंगे। ठीक है, जिसके विषय में बात की जा रही है वो उद्देश्य है, और और जो कुछ कहा जा रहा है उद्देश्य के बारे में वो सब क्या है? विधेय है, ठीक है। वाक्य का वर्गीकरण दो आधार हैं, अर्थ के आधार पर, रचना के आधार पर। हम सिर्फ रचना के आधार पर वाक्य भेद का अध्ययन करेंगे। रचना के आधार पर वाक्य भेद, रचना अथवा बनावट के आधार पर वाक्य के तीन भेद होते हैं, सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य, मिश्र वाक्य। ठीक है, सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य, मिश्र वाक्य। सबसे पहला सरल वाक्य, सिंपल सेंटेंस, जो होते हैं हमारे साधारण वाक्य भी इसे बोला जाता है। ठीक है, जिन वाक्यों में एक उद्देश्य तथा एक विधेय होता है, इसलिए मैंने आपको उद्देश्य और विधेय को पहले बता दिया। ठीक है, कि आप जान गए कि इन वाक्यों में क्या होता है, एक उद्देश्य होता है और एक विधेय होता है। ठीक है, उन्हें हम सरल वाक्य कहते हैं। उदाहरण, वर्षा हो रही है, मोहन पतंग उड़ा रहा है, बच्चे मैदान में खेल रहे हैं, रविवार को भी हम पढ़ेंगे, वह फलों के लिए बाजार गया, राम खाना खाकर सो गया। सिंपल सेंटेंस। ठीक है, उसके बाद आते हैं हमारे संयुक्त वाक्य। संयुक्त वाक्य में क्या होता है, जिन वाक्यों में दो या दो से अधिक स्वतंत्र उपवाक्य किसी समुच्चय बोधक अव्यय से जुड़े होते हैं। समुच्चय बोधक अव्यय में और, या, इसलिए, इस तरह के जो हमारे शब्द होते हैं इन्हें बोलते हैं समुच्चय बोधक अव्यय। ठीक है, जुड़े होते हैं उन्हें संयुक्त वाक्य कहते हैं। ठीक है, दो या दो से अधिक स्वतंत्र उपवाक्य, ठीक है, दो या दो से अधिक स्वतंत्र। ठीक है, उदाहरण देखेंगे, माँ बाजार गई, एक हो गया, और सब्जियाँ लेकर आई, और सब्जियाँ लेकर आई। अब एक दूसरे से और के साथ हमने इसको जोड़ दिया। ठीक है, आप खाना खाएँ और आराम करें, आप चाय पिएंगे या कॉफ़ी, राम बीमार है इसलिए स्कूल नहीं आया, विद्यार्थी परिश्रमी होता है तो अवश्य सफल होता है, सोमवार को हड़ताल है अतः बाजार बंद रहेगा। ठीक है, इन चीज़ों को याद रखेंगे। जहाँ पर ये ग्रीन हाईलाइट किए गए हैं ये हमारे समुच्चय बोधक अव्यय हैं, इनके साथ हमने वाक्यों को जोड़ दिया है। ठीक है, उन्हें हम बोलते हैं संयुक्त वाक्य। संयुक्त मतलब जोड़ना। ठीक है, अगला आता है संयुक्त वाक्य की पहचान। दो उपवाक्यों के बीच समानाधिकरण संबंध होता है। ठीक है, स्वतंत्र वाक्य में दो या अधिक मुख्य या स्वतंत्र उपवाक्य होते हैं। उपवाक्य होते हुए भी उनमें पूर्ण अर्थ का बोध होता है। मुख्य उपवाक्य अपने पूर्ण अर्थ की अभिव्यक्ति के लिए किसी दूसरे उपवाक्य पर आश्रित नहीं रहते। जो पहला सेंटेंस था वो दूसरे पर पूरी तरह से आश्रित, पूर्ण अर्थ की अभिव्यक्ति के लिए दूसरे जो उपवाक्य है उस पर आश्रित नहीं रहता, वो अपना है लेकिन उसके साथ दूसरा वाक्य जुड़ा होता है, आश्रित नहीं है। ठीक है, देख लेंगे एक बार पीछे हम।
कॉफ़ी अलग लिखा हुआ है, आप चाय पियेंगे पूरा वाक्य है, आप खाना खाएं, माँ बाजार गई, राम बीमार है, विद्यार्थी परिश्रमी होते हैं, सोमवार को हड़ताल है, पूरा है, क्लियर है, ठीक है। तो वही लिखा था, मुख्य उपवाक्य अपने पूर्ण अर्थ की अभिव्यक्ति के लिए किसी दूसरे वाक्य पर निर्भर नहीं होता, आश्रित नहीं होता, पूर्ण वो अपने आप में पूर्ण है, ठीक है। मिश्र वाक्य, जिस वाक्य में एक मुख्य उपवाक्य हो और अन्य उपवाक्य उस पर आश्रित हो, एक मुख्य उपवाक्य और अन्य उपवाक्य उस पर आश्रित, इसमें आश्रित हैं, संयुक्त में आश्रित नहीं थे, ध्यान रखना। संयुक्त में जो मुख्य उपवाक्य था वो किसी पर आश्रित नहीं था। इसमें क्या है, एक मुख्य उपवाक्य हो, एक तो मेन उपवाक्य होगा ही और अन्य उपवाक्य उस पर डिपेंड, ठीक है, उसे मिश्र वाक्य कहते हैं। मिश्र वाक्यों में उपवाक्य की जैसा, तैसा, जो, वह, जब, तब, क्योंकि आदि व्यधिकरण योजकों से जुड़े रहते हैं, ठीक है, योजक चिन्ह लगे रहते हैं, माफ़ी चाहूँगा, व्यधिकरण योजकों से जुड़े रहते हैं। उदाहरण देखेंगे, जैसे ही शाम हुई बिजली चली गई। हम इसे ऐसे भी बना सकते हैं, जैसे ही शाम हुई वैसे ही बिजली चली गई। तो यहाँ जैसे वैसे का प्रयोग कर लिया है, जैसे वैसे का, जब तब का, जहाँ वहाँ, ठीक है, इन शब्दों का प्रयोग करके हम उसको वाक्य को निर्माण, वाक्य का निर्माण करते हैं। जब नई कक्षा में दाखिला होगा तब हम पढ़ेंगे। यहाँ मैंने जब को हाईलाइट नहीं किया है, जब भी कर लेना, जब तब का यहाँ प्रयोग किया गया है। जब राम आया तो श्याम चला गया, तब श्याम चला गया, ये भी कह सकते हैं हम, ठीक है। उस लड़के को बुलाओ जिसने काले जूते पहने हैं, ठीक है, जिसने का प्रयोग किया गया यहाँ। जब आंधी आई तो धूल उड़ने लगी, ठीक है। देखेंगे यहाँ पर हमने जो लिखा है इसको मैंने डिवाइड करके लिखा है कि योजक क्या है। यहाँ पर योजक देखिए क्या है यहाँ, जैसे तो, जब तो, जिसने, जब तो, वाक्य वही है ये। बिजली चली गई, जैसे ही शाम हुई बिजली चली गई, ठीक है। मैंने ऐसे इसको अलग करके लिख दिया कि मुख्य उपवाक्य क्या है यहाँ और आश्रित उपवाक्य कौन से हैं और योजक बीच में किस किस का प्रयोग किया गया है, ठीक है। देखिए पेपर में किस तरह से आते हैं, मेन चीज़ यहाँ से जानना है आपको और यहाँ से प्रैक्टिस करनी है आपको। जब आप सारे उदाहरणों को यहाँ कर लेंगे एक बार तो फिर आप आसानी से इन्हें कर सकते हैं। देखिए साधारण जो वाक्य से मैंने यहाँ मिश्र वाक्य में कन्वर्ट कराया। साधारण वाक्य आप जानते ही हैं, सिंपल सेंटेंस, एक उद्देश्य एक विधि के साथ, ठीक है। और मिश्र वाक्य आपको पता ही है, कुछ शब्द हैं योजक जिनके माध्यम से इनको जोड़ा जाता है।
देखेंगे पहला वाक्य दिया है, अच्छे लड़के मेहनती होते हैं। मिश्र वाक्य में इसे हम चेंज करेंगे। जो लड़के, यहाँ गलत लिख गया है, तड़के लिख गया है, जो लड़के मेहनती होते हैं वे अच्छे होते हैं। छतरी वाले आदमी को बुलाओ, उस आदमी को बुलाओ जिसके पास छतरी है। यह कपड़े खरीदने के लिए बाजार गया, उसे कपड़े खरीदने थे इसलिए बाजार गया। प्रधानाचार्य के आते ही प्रार्थना शुरू हुई, जैसे ही प्रधानाचार्य आए वैसे ही प्रार्थना शुरू हुई। स्वस्थ रहने के लिए तुम्हें दूध पीना चाहिए, यदि स्वस्थ रहना है तो तुम्हें दूध पीना चाहिए। मनु ने अलौकिक दृश्य देखा, मनु ने एक ऐसा दृश्य देखा जो अलौकिक था। माँ के जाते ही चालक रोने लगा, माँ जब माँ गई, ये चालक लिख गया है, बालक है। माँ के जाते ही बालक रोने लगा, जब माँ गई तो बालक रोने लगा। शाम होते ही वह चली गई, जैसे ही शाम हुई वह चली गई। मैंने एक दुबला पतला आदमी देखा, मैंने एक ऐसा आदमी देखा जो दुबला पतला था। ऐसे यहाँ पर देखिए कुछ उदाहरण दिए हैं, सरल वाक्य से संयुक्त वाक्य में कन्वर्ट किया है इन्हें। सरल से आपको क्या करना है, एक वाक्य को बस इतना याद रखना है कि दो वाक्यों में उसे कन्वर्ट करना है, और के साथ, इसलिए के साथ, ठीक है, आपको उसे दो में तोड़ना है। आप खाकर आराम करें, आप खाना खाएं और आराम करें। यहाँ एक शब्द मिस हो गया, आप खाना खाकर आराम करें, ये चीज़ नहीं हो रही ना क्लियर कि खाना क्या है, तो वो लिख लेना आप, आप खाना खाकर आराम करें, तो आप खाना खाएं और आराम करें, ठीक है। सूर्यास्त होने पर अंधकार छा गया, सूर्यास्त हुआ और अंधकार छा गया, ठीक है। अगर मैं इसको मिश्र में बदलवाऊं तो क्या बनेगा, जैसे ही सूर्यास्त हुआ वैसे ही अंधकार छा गया, ठीक है। वह भोजन करके विद्यालय जाता है, वह भोजन करता है और विद्यालय जाता है। बादल घिरकर भी ना बरसे, बादल घिरे परंतु वर्षा ना हुई या परंतु बरसे नहीं, ठीक है। वह फल खरीदने के लिए बाजार गया, वह बाजार गया और उसने फल खरीदे, ठीक है। इस तरह से आप इन्हें पढ़ लेंगे। कोई परेशानी होती है आप मुझसे पूछ सकते हैं। मिश्रित वाक्य से संयुक्त वाक्य में कन्वर्ट किया है। पहला देख लेंगे, दो उदाहरण जान लेंगे हम, उसके अलावा आप खुद पढ़ लें। यदि आप घर आए तो आपसे बात हो, आप घर आइए और बात कीजिए। मिश्रित से संयुक्त करा है हमने, वहाँ मिश्र था, यहाँ हमने संयुक्त कर दिया, उसे अलग अलग वाक्य में बीच में योजक लगा के उसे जोड़ दिया है।
जब विद्यालय में पढ़ाई बंद हो गई तब हम घर लौट आए। विद्यालय में पढ़ाई बंद हो गई और हम घर लौट आए। मेरे पिताजी वे हैं जो कुर्सी पर बैठे हैं, कुर्सी लिख गया है। वे मेरे पिताजी हैं और कुर्सी कुर्सी पर बैठे हैं, ठीक है। मिश्रित वाक्य से सरल वाक्य चेंज किया हुआ है, संयुक्त से मिश्रित में चेंज किया हुआ है। तो आप इन्हें पढ़ लेंगे और उसके बाद मैं आपको एक्सरसाइज दूंगा, अभ्यास कार्य दूंगा, आप उसे करेंगे। कोई भी परेशानी किसी वाक्य में आती है आप मुझसे संपर्क कर पूछ सकते हैं। धन्यवाद।